इस वीडियो में मैं आपको NX200 जो कि सोनी का नया कैमरा है, इस NX200 के बारे में, इसके बॉक्स में क्या क्या मिलेगा और साथ ही के अंदर इसकी कुछ सैंपल फुटेज मैं आपको देने वाला हूं। आपको समझना पड़ेगा कि जो सोनी है, सोनी कंपनी ने जो 4K camera जो लॉन्च किया है इतनी कम प्राइस के अंदर, जो बेसिक प्राइस रेंज थी NX100 वाली, वो NX200 के अंदर देने से क्या होगा, इस चीज़ को आपको समझना पड़ेगा कि सोनी को ये पता है कि अगर सोनी जब तक कोई ऐसा सस्ता कैमरा नहीं लेके आएगा जो कि NX100 की रेंज के अंदर होगा, तब तक आपको जो इंडस्ट्री है वो 4K की तरफ मूव नहीं करने वाली, वो HD के ऊपर ही रहेगी। तो सबसे पहले इसके बॉक्स में देख लेते हैं क्या क्या मिलेगा। मैंने इसका बॉक्स पहले खोल दिया था और एक अनबॉक्सिंग वीडियो बनाया था, तो मैं इसलिए क्विकली आपको सिर्फ ये बताने वाला हूं कि इसके अंदर क्या क्या आपको मिलने वाला है। तो देखिए, इस बॉक्स के अंदर आपको एक सोनी का ओरिजिनल मेमोरी कार्ड यहाँ पर मिला था, जो मैंने इस कैमरे के अंदर लगा दिया है। इस प्रकार से ये बॉक्स था इसका, और इसमें आपको कैमरा मिला था और साथ में काफ़ी सारी एक्सेसरीज मिली थी। तो एक्सेसरीज जो हैं वो सारी की सारी इस बॉक्स में है, जो साइड के अंदर यहाँ पे दिया हुआ है। और इसमें क्या क्या चीज़ें हैं, वो जो एक्सेसरीज हैं इसके साथ में कुछ सीडीज़ हैं जो सोनी NX100 के साथ में आई थी, उसी प्रकार से ये NX200 के साथ में आई हैं सीडीज़। इसके अलावा सबसे ज़रूरी चीज़ जो है, इस चीज़ को आप देख लेना, रिमोट कमांडर आपको साथ में मिलेगा इस NX200 के साथ में, डिफ़ॉल्ट मिलेगा, अलग से पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। जो आई कप है, आई कप काफ़ी बड़ा आई कप मिला है और किसी को अगर चश्मा लगाता है तो उसके लिए ये बहुत अच्छा है, क्योंकि ये इस प्रकार से इतना बड़ा आई कप है कि इसके अंदर चश्मा आराम से, जैसे चश्मे का जो लेंस है, आराम से इसके अंदर आ जाएगा। अब बैटरी को चार्ज करने के लिए एक एक्सटर्नल चार्जर है, और ध्यान में रखना कि ये जो चार्जर है ये साथ ही के अंदर इंक्लूड किया गया है, इसके लिए अलग से कोई पैसे नहीं देने पड़े हैं। तो आप अपनी बैटरी को अलग से परचेज कर सकते हैं और साइमल्टेनियसली एक को यूज़ करते हुए दूसरे को चार्ज कर सकते हैं। इसके अलावा ये चार्जर है जो सोनी के स्टैंडर्ड चार्जर आते हैं वीडियो कैम के, वो वाला चार्जर है। इसी से ये चार्जर भी चार्ज हो जाता है और इसी से डायरेक्टली कैमरा के अंदर भी बैटरी को चार्ज की जा सकती है। इस चार्जर के साथ में दो अलग अलग लेंथ की केबल्स दी हुई हैं, आप अपनी सहूलियत के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, क्योंकि कई बार छोटी सी जगह में यूज़ करने के लिए आपको छोटी केबल ही सफिशिएंट होती है, तो बड़ी वाली जो केबल है इसका तामझाम की ज़रूरत नहीं है। एक छोटी सी केबल है और एक थोड़ी सी लंबी केबल है, और ये बिल्कुल हाई ग्रेड की केबल है, जिस प्रकार से सोनी की होती है, ख़राब होने वाली केबल नहीं है। दोनों के दोनों एक सी केबल है, बस ये थोड़ी सी छोटी है और ये थोड़ी सी लंबी है। तो अब इस बॉक्स को यहाँ से हटा देते हैं, इस एक्सेसरी बॉक्स को, जो कि बहुत ही फर्स्ट क्लास पैकिंग मटेरियल है। तो इनके बाद में यहाँ पर मिल गया है सोनी का NX200, जिसको मैं कुछ समय से यूज़ कर रहा हूँ और मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये अभी तक मुझे किस प्रकार से ये अच्छा लगा है या क्या इसके अंदर चीज़ों की कमी लगी है। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि ये यहाँ पर मैंने एक एडिशनल बैटरी इसके अंदर लगा दी है। ये जो बैटरी इसके अंदर लगा रखी है वो ये डिजी प्रो की डिजिटल बैटरी है, काफ़ी बड़ी बैटरी है और ये ओरिजिनल बैटरी है जो इसके साथ में आई थी, कैमरे के अंदर लगी हुई आई थी। मगर ये छोटी सी बैटरी, जैसे ये इतनी लेंथ है इसकी और ये इसकी जो दूसरी है इसकी बड़ी लेंथ है। ये छोटी सी बैटरी से इसको हाथ जो है, ये देखिए अभी मैं इसको सिर्फ एक उंगली से उठा रखा है और ये परफेक्टली बैलेंस्ड है। मगर ये जो काम है अगर मैं इस छोटी बैटरी के साथ में करता हूँ तो हो नहीं पाएगा। सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ इसको, बैटरी को रिलीज़ करते हैं। यहाँ से रिलीज़ करने के लिए इसको दबा के थोड़ा सा ऊपर निकाला और ये काफ़ी बड़ी और भारी बैटरी है। इन दोनों बैटरीज़ को अगर आप कंपेयर करेंगे तो आप समझ जाएंगे कि ये जो है एडिशनल बैटरी आपको लेनी चाहिए। साथ ही के अंदर इसमें कुछ बता देता है, ये 4 डॉट्स हैं जिससे आपको पता पड़ता रहता है कि कितनी ये चार्ज है। अभी मैं इसको दबाऊंगा और ये देखिए 3 डॉट्स हैं तो ये 3/4 चार्ज है। बाहर से पता लग सकता है, कैमरे को ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। ये डिजी प्रो की बैटरी है, सस्ती मिली थी मुझे चांदनी चौक से और ये अराउंड एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, मगर ये 1100 से 1500 के बीच के अंदर इसको ख़रीदा था। और ये जो सोनी की ओरिजिनल बैटरी आती है ये 3-4 हज़ार रुपये की आती है, आपको पता है। अब देखिए जैसे ये बैटरी के बिना, अगर मैं इस बैटरी के बिना यूँ अगर इसको रखता हूँ तो ये आगे थोड़ा सा टिल्ट कर रखा है इसने, और अगर मैं इस बैटरी को लगा भी दूंगा तो कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। चलिए इस बैटरी को लगा के देखते हैं। तो इस बैटरी को अंदर डाला यहाँ पे और अंदर डाल के इसको हल्का सा नीचे शिफ्ट कर दिया और ये लग गई। और अब भी ये देखिए कि ये हल्का सा आगे की तरफ ये झुका हुआ है, ऐसे पता नहीं लग रहा होगा, थोड़ा ऊपर करके दिखाते हैं। ये देखिए ये हल्का सा झुका हुआ है आगे की तरफ, मगर मैं इसके अंदर अगर बड़ी बैटरी, ये फुल साइज बैटरी लगा दूंगा तो ये परफेक्टली बैलेंस्ड हो जाता है, ये झुकता नहीं है, बिल्कुल सीधा रहता है। अब इस बॉक्स को यहाँ से हटा देते हैं और सामने ले आते हैं कैमरे को, और कैमरे के अंदर क्या क्या फीचर्स हैं उसके ऊपर नज़र डालते हैं और साथ ही के अंदर देखेंगे इसकी सैम्पल फुटेज। तो देखिए मैं सबसे पहले इसको ऑन करता हूँ। इसको ऑन करने के लिए यहाँ पे राइट के अंदर बटन दिया हुआ है, इसको मुझे ज़रा सा इधर करना है और ये ऑन हो जाएगा। तो ये देखिए ऑन हो रहा है और इतना समय लगा इसको। मैं एक बार दोबारा से ऑफ करके ऑन करता हूँ। इसको मैंने ऑफ किया, देखिए कितना समय लग रहा है ऑफ होने में। लीजिए अब ये ऑफ हो गया है। अब मैं इसको दोबारा ऑन करता हूँ।
और ये दूसरी बार, क्योंकि जब बैटरी चेंज करी थी उसके बाद में अब दूसरी बार में इंस्टेंटली ऑन हो गया है। तो ये अंतर है, इसको समझना चाहिए। दूसरा, इसके कंट्रोल्स की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो डबल जो एक्सटर्नल माइक है, इंटरनल माइक है और MI शू है, इन तीनों को यूज़ करने का ऑप्शन है। इसके लिए एक अच्छा सा चेम्बर बना रखा है यहाँ पे, ये प्लास्टिक का चेम्बर है, इसको आप ओपन करके और आराम से एक्सेस कर सकते हैं, सारी की सारी सेटिंग्स को एक्सेस कर सकते हैं। साथ ही इसको बंद करने के बाद में भी जो माइक के लेवल्स हैं इन दोनों से यहीं से ही ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये मैनुअल बटन्स हैं, ये बहुत ही काम के बटन हैं और ये अच्छी चीज़ है जो हर कैमरे के अंदर ज़रूर होनी चाहिए। तो आपको इसको हिलाने के लिए आपको सिर्फ इसको दबा के हल्का सा ऐसे करेंगे, ये देखिए मैंने इसको पूरा का पूरा चेंज कर दिया और पूरा का पूरा अलग कर दिया। या फिर आप इसको हाथ से इस तरीके से तो कर ही सकते हैं, मगर इसको ऑफ करके भी इसको यूज़ करना बहुत ही आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। अब नज़र डालते हैं इसके अंदर। अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे जो इनपुट लेवल्स हैं, इनपुट 1 और इनपुट 2, यहाँ पे लाइन इन हो सकता है, माइक लग सकता है और साथ ही माइक प्लस 48 वोल्ट्स ये भी दिया हुआ है यहाँ पे। इसका मतलब ये है कि जो माइक्स फैंटम पावर यूज़ करते हैं उसके लिए आपको नीचे रखना पड़ेगा, और जो नॉर्मल माइक्स हैं, डायनामिक माइक्स हैं, जिनको फैंटम पावर की ज़रूरत नहीं होती, उनको ऊपर रखना पड़ेगा। साथ ही में आप राइट साइड के अंदर देखिए कि जो इनपुट है, इस इनपुट के अंदर भी तीन कॉम्बिनेशंस हैं। एक तो एक्सटर्नल EXT सबसे ऊपर है, एक इंटरनल बीच के अंदर जो कि इसके अंदर इनबिल्ट माइक है, जो यहाँ पर माइक है, और तीसरा यहाँ पर है MI शू। ये MI शू बहुत ही काम का है। यहाँ पर छोटा सा माइक लग जाता है। मैं जिस इस समय भी जैसे बात कर रहा हूँ, ये सोनी का ही अल्फा सीरीज़ का दूसरा कैमरा है जिसके अंदर MI शू के अंदर मैंने वायरलेस माइक लगा रखा है और उसको मैं लेपल माइक की तरह से यूज़ कर रहा हूँ। और ये साथ के अंदर आता है, 20-22 हज़ार रुपये का आता है। तो ये जो MI शू है ये बड़े काम की चीज़ है, मगर मोस्टली ये यूज़ में नहीं आता। और MI शू के साथ में अगर आप काम करते हैं तो ये ऑटोमेटिक और मैनुअल सेटिंग्स हैं। तो अगर मुझे MI शू यूज़ करना है तो मैं इसको नीचे MI कर दूंगा, इसको भी MI कर दूंगा और इन दोनों को लाइन के ऊपर डाल दूंगा और साथ ही के अंदर मैं ऑटोमेटिक दोनों को कर दूंगा। तो अब क्या है, स्टीरियो साउंड रिकॉर्ड हो रहा है इसके अंदर MI शू यानी मल्टीपल इंटरफेस शू के जरिए, और इसमें अच्छा साउंड आ रहा है। अगर मुझे इंटरनल माइक यूज़ करना है केवल इसका, जो कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, जिसको भी हम आगे कंटिन्यू करेंगे, तो वो यूज़ करने के लिए आपको इंटरनल माइक के ऊपर यानी कि इसको बीच के अंदर लेके आना पड़ेगा, इसको भी बीच के अंदर लेके आना पड़ेगा और साथ ही यहाँ पे माइक और इसको भी माइक पे करना पड़ेगा। और अगर आप एक्सटर्नल माइक यूज़ कर रहे हैं तो इनको आपको नहीं छेड़ना है, बस इनको एक्सटर्नल एक्सटर्नल पे कर देना है और साथ ही में यहाँ पर दो एक्सटर्नल माइक्स लगाए जा सकते हैं। देखिए इनपुट 1 और इनपुट 2 दे रखा है, मैं इसको पुश करके इसको रिलीज़ कर सकता हूँ यहाँ से। ये मैंने इसको रिलीज़ किया, इसको पुश करके इसको रिलीज़ किया, तो यहाँ पे दो XLR mics लग सकते हैं आराम से, जो बहुत काम की चीज़ है।
और कटक से जो आवाज़ होती है उससे पता पड़ जाता है कि बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पे एक इनपुट इन माइक्स का हो सकता है, दूसरा इस माइक का हो सकता है, मल्टीपल इंटरफेस का इनपुट आ सकता है और साथ ही के अंदर यहाँ से इंटरनल भी इनपुट रिकॉर्ड हो सकता है। अब देखते हैं इसकी बाकी जो चीज़ें हैं उसके ऊपर। तो यहाँ पर एक और अच्छी चीज़ जो दे रखी है वो है यहाँ पर ND filters. तो ये ND filters आपको पता है बहुत ही काम की चीज़ होते हैं, बिल्कुल सनग्लासेस की तरह होते हैं। इसके 4 लेवल हैं, एक तो 0 लेवल है यहाँ पर जहाँ पर कोई ND filter use नहीं हो रहा, उसके बाद में 1, 2 और 3, ये 4 लेवल हैं ND filters के। कंडीशन को मैच करने के लिए बिल्कुल ठीक है। साथ ही में देखिए कितने सारे बटन्स दे रखे हैं, आइरिस का अलग से बटन है, फोकस का अलग से बटन है और साथ ही के अंदर 1 2 3 देखिए यहाँ पर दे रखा है। ये सभी के सभी असाइनेबल बटन्स हैं, 1 2 3 यहाँ पर और 2 यहाँ पर, ये देखिए 2 यहाँ पर, 4 और 5। इनको आप किसी भी तरीके से इसको आप असाइन कर सकते हैं, मेन्यू के अंदर जाकर असाइन कर सकते हैं। जो डिफ़ॉल्ट है वो यहाँ पर लिखा हुआ है कि लास्ट सीन दे रखा है, इसको फोकस मैग्नीफायर दे रखा है, तो ये कर सकते हैं। मगर इसको डिफ़ॉल्ट तो इन्होंने दे रखा है, फिर भी आप इसको असाइन कर सकते हैं जैसी आपकी शूटिंग प्रेफरेंसेस हैं उसके हिसाब से। अब यहाँ पे देखिए 2 कार्ड्स लग सकते हैं यहाँ पे, और ये जो कार्ड है ये साथ ही में आया हुआ कार्ड है, इसके लिए अलग से पैसे नहीं देने और ये लेना ज़रूर, क्योंकि ये 1500 से ऊपर का 2000 रुपये के आसपास में आता है। तो आपको चेक करना है कि ये कार्ड इसमें अवेलेबल है या नहीं है, क्योंकि 2000 रुपये का कार्ड अगर आपको नहीं मिलता तो ये अच्छी बात नहीं है। तो 2 कार्ड यहाँ पे लग सकते हैं। और अब हम इसको चेक करते हैं कि डिस्प्ले के अंदर क्या दिख रहा है। इसका लेंस कैप हटा देता हूँ मैं इसका, देखिए लेंस कैप मैंने हटाया और ये देखिए यहाँ पे इसका जो डिस्प्ले है, साथ ही के अंदर ये इसका जूम है, ये जूम इसको देखा जा सकता है। और ये जो जूम इन और जूम आउट है ये अभी लेवल 3 पे है, इसको भी आप असाइन कर सकते हैं। और साथ ही जूम के लिए इस तरफ देखिए जो यहाँ पर वाइड और टैली के ऑप्शंस हैं, इनसे आप देखिए कि कितना तेज़ी से ये ऑपरेट करता है। ये जूम इन किया, कितनी तेज़ी से गया, तेज़ी से बाहर आया। जबकि मैं इससे करूँगा तो ये धीरे धीरे जाएगा। इसका जूम जो लेंथ है वो 3 है, इसकी जूम लेंथ है वो थोड़ी सी ज़्यादा है। और ये दोनों की दोनों जो जूम लेंथ है वो यहाँ पर हम असाइन कर सकते हैं। अब जैसे इसको अब रिकॉर्ड करने की कोशिश करते हैं, हम हाथ आगे करता हूँ इसमें और रिकॉर्डिंग का मैंने बटन दबा दिया और ये देखिए रिकॉर्ड हो रहा है। इस समय मैं धीरे धीरे हाथ हिलाता हूँ ताकि आपको पता चलता रहे कि ये रिकॉर्डिंग हो रहा है। और मैंने इसके रिकॉर्डिंग को ऑफ कर दिया। रिकॉर्डिंग को ऑफ करने के बाद में यहाँ पर थंबनेल दिखाई देता है। ये देखिए मैंने थंबनेल पे क्लिक किया और ये तुरंत दिखा देगा कहाँ पर जो फुटेज है उसको। तो इस फुटेज को हम चेक करते हैं और ये देखिए ये फुटेज रेडी है। मैं थंबनेल को दोबारा दबाता हूँ तो इसको बाहर आ जाते हैं यहाँ से। अब मेन्यू के अंदर क्या क्या चीज़ें हैं, मेन्यू के अंदर देख लेते हैं हम कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं। ये कैमरा के साथ में और रिकॉर्डिंग सेट, ये ऑडियो सेट, डिस्प्ले सेट, ये बहुत सारे प्रीसेट्स हैं और ये कुछ अदर्स हैं। बहुत सारे ऑप्शंस हैं। और यहाँ पर हम जो चीज़ देखना चाहते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ कि रिकॉर्डिंग सेट के अंदर यहाँ पे हम जाते हैं तो फाइल फॉर्मेट में XAVC HD है, XAVC 4K है और AVC HD है इसके अंदर। जब से मैंने इसको यूज़ करना शुरू किया है, मैंने इसको XAVC S HD के अंदर यूज़ किया है क्योंकि अभी 4K मैं यूज़ नहीं कर रहा, मगर 4K के लिए भी कोई परेशानी नहीं है। मैंने कई सारे फुटेजेस 4K के अंदर करी थी और ये 4K पर करते ही जैसे एग्जीक्यूटेड और कंप्लीटेड, यहाँ पे काम हो गया। रिकॉर्ड का बटन दबाने से पहले आपको एक बार इसको ऑफ करके ऑन करना पड़ेगा। तो ये एक अलग बात है कि आपको जो फॉर्मेट है उसको चेंज करने के बाद में इसको मैंने ऑफ किया और मैंने वापस इसको ऑन किया, फटाफट ये ऑन हो गया। अब हम वापस मेनू के अंदर जाके देखते हैं तो हम देख सकते हैं कि रिकॉर्डिंग जो है वो 4K में है। तो 4K recording है और साथ ही के अंदर रिकॉर्डिंग फॉर्मेट्स आप देख लीजिए, 100 Mbps और 60 Mbps के अंदर रिकॉर्डिंग अवेलेबल है यहाँ पर। अब इसकी कुछ test footage हैं जो मैं साथ के अंदर इसके लगाने वाला हूँ, उसके ऊपर आप ज़रूर नज़र डालिएगा कि किस प्रकार से उसकी test footage है। मैं जहाँ तक इसको देख पाया हूँ वहाँ तक इसकी जो डायनामिक रेंज है वो बहुत ही अच्छी है, पुराने NX100 से तो काफ़ी अपग्रेडेड है। और जो test footage है वो साथ के अंदर मैं इसके लगा रहा हूँ। तो ये फुटेज है NX200 कैमरे के अंदर से, और रेड कलर के जो ये फ्लावर्स हैं इनका जो कलर्स है कितना अच्छी तरीके से आ रहा है इस कैमरे में, ये आप देख पाएंगे। आप अगर लोअर रेजोल्यूशन पे हैं तो इसको रेजोल्यूशन को बढ़ा लीजिए ताकि आप HD के अंदर इसको देख पाएँ। ये वीडियो जो है ये HD के अंदर ही है और उससे आपको पता पड़ पाएगा कि ये जो कलर्स हैं और इसकी जो शार्पनेस है वो कैसी है। अभी बिल्कुल नज़दीक है, मैं कुछ और फुटेज इसके अंदर दिखाता हूँ। ये देखिए, ये और कुछ फ्लावर्स हैं और मैं इनके पास में लेके आता हूँ और साथ ही में मैं नज़दीक आने की कोशिश करता हूँ इसके, और उससे होगा क्या कि इसके जो ऑटो फोकस है उसको भी आप महसूस कर पाएंगे। थोड़ा सा लैग है इसके ऑटो फोकस के अंदर, ये साफ दिख रहा है कि इसका ऑटो फोकस उतना शार्प नहीं है जितना अल्फ़ा सीरीज़ के दूसरे कैमरे का होता है। पूरा का पूरा कैमरा बिल्कुल ऑटोमेटिक पे है, इस पर मैंने बिल्कुल मैनुअल नहीं कर रखा क्योंकि ऑटोमेटिक से ही मोस्टली शूट्स होते हैं रन एंड गन वाले सिचुएशंस के अंदर। और ये दूसरे जो फ्लावर्स हैं, कलर रिप्रोडक्शन जो इसके मॉनिटर में दिखाई दे रहा है वो तो बहुत ही अच्छा है, मगर जो इसका फोकस है वो थोड़ा थोड़ा सा दिक्कत दे रहा है क्योंकि ये छोटे फ्लावर्स हैं, बड़े फ्लावर के ऊपर देखते हैं। ये जो शॉट है ये कंट्रास्ट रेशो और एडजस्टिंग का शॉट है। इसमें देखते हैं कि पीछे जब अचानक से लाइट आएगी तो ये कैसे रिस्पॉन्ड कर रहा है। तो देख सकते हैं कि ये एक अलग तरीके का व्यू है, मगर ये काफ़ी शार्प है, इसमें कोई ग्रेन्स नहीं है क्योंकि ये ओवर एक्सपोज्ड है वैसे भी। और ये देखिए कि इसका जो एक्सपोजर है वो कितनी तेज़ी से इसने एडजस्ट किया है। ये तो बहुत फास्ट है, इसका जो एक्सपोजर है ये तो बहुत फास्ट है। और यहाँ पर क्योंकि ये छोटा ऑब्जेक्ट नहीं है, मैं थोड़ा दूर जाके इसको फोकस में रखने की कोशिश करता हूँ और ये बिल्कुल फोकस के अंदर है। तो छोटे छोटे से फ्लावर्स में तो फोकस की दिक्कत थी। हाँ, यहाँ पर भी कुछ हल्की सी दिक्कत दिखाई दी है इसके ऑटो फोकस में, मगर ये इतनी कंसिडरेबल नहीं है। जो फेस होंगे उनके ऊपर शायद ये वाली जो प्रॉब्लम है ये नहीं आए। अच्छा, ये हैंड हेल्ड जूम का शॉट है, तो आप देख सकते हैं कि कितना स्टेबल है। मैंने काफ़ी दूर तक जूम कर रखा है और इसकी जूम करने के बाद में इसकी जो स्टेबिलिटी है वो आप देख सकते हैं। मैं इसको थोड़ा सा पैन एंड जूम करने की कोशिश कर रहा हूँ, पैन करने की कोशिश कर रहा हूँ इस समय, और मैं इन चीज़ों को हिला रहा हूँ अलग अलग से। और आप देख सकते हैं कि इसके अंदर स्टेबलाइजेशन इनबिल्ट कितना है। जो इसका स्टेबलाइजेशन है उसको मैंने मैक्सिमम कर रखा है, जो इसकी मैक्सिमम वाली सेटिंग है उसके ऊपर कर रखा है मैंने। और ये काफ़ी ज़्यादा जूम है, आप देखिए जूम कितना है ये। और ये बहुत ज़्यादा जूम था, उसके अंदर भी मैं इसको अच्छे से मेंटेन कर पाया। और ये शार्पनेस जो है जूम के अंदर तो बिल्कुल भी इशू नहीं है। हल्का सा बुके इफ़ेक्ट भी दिखाई दे रहा है इसके अंदर, बहुत प्रोमिनेंट तो नहीं है मगर ये हल्का बुके इफ़ेक्ट है यहाँ पर इस इमेज के अंदर देख सकते हैं। और ये अच्छा लग रहा है, ये बुके है, ओवर भी नहीं है। जैसे कई सारे जो DSLRs होते हैं उसमें तो ये इतना ज़्यादा बुके हो जाता है कि बैकग्राउंड करीब करीब दिखना ही बंद कर देता है, वो भी नहीं है। ये इमेज को अच्छा लगने वाला बुके इफेक्ट है। देखिए, चांद की बात है कि इस समय चांद निकला हुआ है और मैं इसको पूरा का पूरा जूम करने की कोशिश करूंगा। देखते हैं, हैंड हेल्ड है ये पूरा का पूरा, सारा का सारा काम हैंड हेल्ड है। और मैं इतना, ये देखिए, इसको जूम कर पाया, काफ़ी शार्प है। और ये हैंड हेल्ड के हिसाब से तो बहुत ही शार्प है, बहुत ही कमाल। ज़रा दूर देखते हैं और कुछ चीज़ों के ऊपर नज़र लगाते हैं, डालते हैं। और ये कुछ प्लांट्स हैं, इनको जूम करके मैं देख रहा हूँ। अरे वाह, ये तो एकदम कमाल है। इसकी जो आप देखिए पीछे जो दूसरा यूकेलिप्टस है वो थोड़ा पीछे होने की वजह से कितना अच्छा आ रहा है इसमें। और कलर्स मॉनिटर में देखने में तो बहुत ही कमाल नज़र आ रहे हैं। फ्लावर्स हैं, इतनी दूर हैं, इतना शार्प बुके इफेक्ट, वाह जी वाह।
मतलब ये NX100 से तो बहुत ऊपर है। मैंने NX100 काफ़ी यूज़ किया है, मैं इसको साफ तौर पर देख पा रहा हूँ कि इसमें अंतर बहुत ही ज़्यादा है। और ये फुटेज बिल्कुल राइट फ्रॉम कैमरा है, ऑटो सेटिंग्स के साथ में। इसमें जो स्टेबलाइजेशन है उसको कर रखा है। अभी तक तो मैंने हाथ से पकड़ रखा था, मैं इसको हैंडल से पकड़ के इसको मूव करता हूँ। चलिए, हैंडल से पकड़ के मैंने इसको मूव किया है और ये देखिए हैंडल से मूव करने पर इसके क्या रिजल्ट्स हैं। चलने पर तो थोड़ा सा जो हाथ में जर्क आता है वो आएगा ही। और इसके देखिए, मतलब ये चीज़ मैं ऑब्जर्व कर पा रहा हूँ इसमें कि जब जूम करते हैं उसके बाद में इसका जो ऑटो फोकस है वो अच्छा काम कर रहा है। और मैं मान लीजिए ये पास में है ये ऑब्जेक्ट, और मैं दूर में ले जाऊंगा और मैंने इसको जूम करने की कोशिश की, देखिए कितनी देर में हुआ ये। हाँ, हल्का सा टाइम लिया है इसने, मगर जब ये हुआ तो देखिए कितना अच्छा इफेक्ट आया है। ये तो अच्छा है, मतलब प्रोफेशनल कैमरा जो है उसके अंदर एक नया स्टेटमेंट है सोनी का। और अब मैं इसको देखिए चलता हूँ, इसकी तरफ मैं आ रहा हूँ और मैं थोड़ा थोड़ा जूम आउट भी कर रहा हूँ साथ में। हाँ, इसको मेंटेन करने में थोड़ी सी समस्या ज़रूर है, मगर मैं तो बहुत ज़्यादा हिल रहा हूँ इस समय। तो ये दूर से जो फ्लावर्स हैं इनको देखने का तो आनंद ही कुछ और है। तो ये कैमरा के जो रिजल्ट्स हैं वो आपको कैसे दिखाई दे रहे हैं, मैं अभी तक आपको एक बात बताने भूल गया था, वो आप जान लीजिए कि ये पूरी की पूरी जो रिकॉर्डिंग है ये नेचुरल लाइट में चल रही है, गोल्डन आवर चल रहा है, सूरज अभी थोड़ी देर में छिपने वाला है। इसका मतलब बिल्कुल परफेक्ट है लाइट, लो लाइट के नज़दीक है मगर फिर भी परफेक्ट लाइट है। और ऐसे में ये जो इसके वेरिएशंस हैं बड़े सेंसर के साथ में 4K sensor में बहुत अच्छा है। और इस समय जो मैंने सेटिंग्स कर रखी हैं वो HD की कर रखी हैं। मैं एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूँ, केवल 4K में बनाने वाला हूँ उसको, और अपलोड करूँगा 4K वाला वीडियो। ये पूरा का पूरा वीडियो HD में है। इसमें जो कुछ फुटेजेस आपने शुरू में देखी थी वो सारी की सारी फुटेज अल्फ़ा सीरीज़ में अल्फ़ा 6500 की फुटेज थी। और ये जो फुटेज है जो मैं इस कैमरे से ले रहा हूँ ये HD में XAVC HD के अंदर सारी की सारी फुटेज हैं। 4K वाली फुटेज आप इंतज़ार करिए उसका। और साथ ही के अंदर अगर आपके कोई कमेंट्स हैं, कोई क्वेश्चंस हैं इसके बारे में तो आप उसको पूछ सकते हैं। और देखिए कितना अच्छा इसके अंदर लुक आया है। तो कंक्लूजन क्या निकला इसका? तो कंक्लूजन ये है कि बिल्कुल जो नज़दीक के जो ऑब्जेक्ट्स हैं उसके ऊपर फोकस करने में इसको थोड़ी सी परेशानी आती है, मगर ये जो प्रॉब्लम है ये इसके साथ में कंसिडरेबल इसलिए नहीं होती क्योंकि इस तरीके के कैमरे हमेशा जूम के साथ में यूज़ किए जाते हैं। अक्सर इस तरीके के कैमरा जो यूज़ करते हैं, चाहे न्यूज़ शूटर्स हो, चाहे वेडिंग के अंदर यूज़ हो या कॉर्पोरेट में यूज़ हो, उनकी और जो सब्जेक्ट है उसके बीच की डिफरेंस ज़्यादा होती है और इस तरीके के जो सर्कमस्टांसेस होते हैं वहाँ के लिए ही इन कैमरा को यूज़ किया जाता है। और वहाँ पर इसका ऑटो फोकस में कोई परेशानी नहीं है, कलर्स में कोई परेशानी नहीं है, डायनामिक रेशो अच्छा है, कंट्रास्ट बेस्ड है और ये बहुत अच्छी चीज़ है। साथ ही के अंदर इसके साथ में जो एक्सेसरीज दी हैं, एक तो 2000 रुपये का जो कार्ड है साथ के अंदर वो दिया हुआ है, और ये जो बैग है ये भी अगर देखा जाए तो ये बहुत ही हाई क्वालिटी का बैग है जो इसके साथ में ही मिला है और ये भी एक वैल्यू एडिशन है पूरी की पूरी डील के अंदर। ये भी 3-4 हज़ार रुपये का बैग आराम से है, इसकी क्वालिटी बहुत ही सॉलिड है और मैं इसके अंदर कैमरा आराम से रख सकता हूँ। इसको इस तरीके से रख सकते हैं कि ये आराम से आ जाए और इसके अलावा यहाँ पर कई सारे माइक्स रखे जा सकते हैं, इसके अंदर भी काफ़ी सारी जगह है, यहाँ पर भी काफ़ी सारी चीज़ें रखी जा सकती है। मतलब कंप्लीट जो सोनी का डिफ़ॉल्ट बैग आता है, अच्छी क्वालिटी का, हाई ग्रेड का, जो आराम से 2 साल निकाल देगा। 2 साल के बाद में आपको दूसरा बैग लेना पड़ेगा क्योंकि इधर उधर जो ज़्यादा यूज़ करते हैं इधर उधर से फटने लग जाता है। तो 2 साल के लिए अच्छा बैग है ये और बहुत ही अच्छी क्वालिटी का बैग है। इसके अंदर जो कंपार्टमेंट्स हैं अलग अलग दे रखे हैं, वो बिल्कुल स्ट्रेटेजिकली जिस तरीके से कंपनी बनाती है वही बना के दे रखे हैं इसमें। इसको कहीं भी छोटे मोटे शूट के लिए अगर आपको जाना है तो आप इसको लेकर कंप्लीट एक्सेसराइज करके इसको जा सकते हैं। ट्राइपॉड की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। स्टेबिलिटी इसकी काफ़ी अच्छी है, मगर आपको अगर लॉन्ग शूट है, कॉर्पोरेट शूट वगैरह है, तो उसके लिए एक अच्छा ट्राइपॉड अपने साथ में रखना चाहिए और इसको उठा के ले जाना। और कहीं पर भी आप जब इस तरीके के बैग के साथ में कहीं भी एंट्री मिलती है आपको किसी भी जगह इस प्रकार के बैग्स के साथ में और इस प्रकार के कैमरे के साथ में अगर आप कहीं पर भी जाते हैं तो आपका एक अलग प्रकार का रिस्पेक्ट होता है जो कि DSLR के साथ में पॉसिबल नहीं है। तो ये कैमरा क्योंकि एक प्रोफेशनल सीरीज़ का कैमरा है, ये कंज्यूमर सीरीज़ का कैमरा नहीं है, ये आपको कमा के देने वाला कैमरा है, ये सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए कैमरा नहीं है। इसको आपको लेना चाहिए क्योंकि 4K camera है और आने वाले समय के अंदर जैसे इस समय DV camera कोई भी नहीं खरीदता, 1 लाख रुपए का कोई अगर DV camera हो तो आज उसको 5000 रुपए देने को राजी नहीं है। उसी प्रकार से अगर आपने गलती कर दी कि आपने 4K camera नहीं लिया और सोनी NX100 या PV100 या कोई भी दूसरा अगर कैमरा लिया HC2 50-100, तो उन सब कैमरे के बारे में आप समझ लीजिए कि 6 महीने के अंदर उन कैमरे को रीसेल में भी खरीदने वाला कोई नहीं होगा। मगर अगर आप 4K camera ले लेंगे आज के टाइम के अंदर, जैसे इसकी कीमत थोड़े समय बाद में 1.25 लाख रुपए तक आ जाएगी, जिसके अंदर ये सारी एक्सेसरीज इंक्लूडेड होगी, तो 1.25 लाख रुपए वाला कैमरा लेने के 2 या 3 साल बाद भी आप उसको आराम से 1 लाख रुपए में अगर प्रॉपरली आप उसको हैंडल करेंगे तो बेच पाएंगे। यानी कि हर महीने के हिसाब से अगर देखा जाए तो 2 साल के अंदर 25,000 रुपये, यानी कि हर महीने के 1,000 रुपये ही इसका डेप्रिसिएशन आएगा। इस हिसाब से अगर आप ये सोच रहे हैं कि जैसे इस समय NX100 जो है 1.25 लाख का था, इस समय 1 लाख का हो गया है, आपको वो लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि वो 1 लाख रुपये वाला थोड़े समय बाद में बिल्कुल कोई खरीदने वाला नहीं मिलेगा आपको, जिस प्रकार से इस समय कोई DV camera नहीं खरीदता। मगर ये 4K camera आज से 2 साल बाद में भी आपको तकरीबन 1 लाख रुपए में आप इसको रीसेल कर पाएंगे सेकेंड हैंड। और ये जो एक्सेसरीज़ हैं इसके साथ में अगर आप कुछ और एक्सेसरीज़ ले लेंगे तो आप एक प्रॉपरली एक प्रोफेशनल स्टूडियो सेटअप कर पाएंगे। मेड इन जापान है ये कैमरा, ये रह गया था, तो इसकी जो क्वालिटी है उसके अंदर आप मान लीजिए कि हर कुछ चाइना की क्वालिटी नहीं है, जापान की क्वालिटी है। और इसीलिए जो कैमरे हैं इस प्रकार के कैमरे का हाई ग्रेड कंपोनेंट होने की वजह से ही ये चीज़ें अभी तक चाइना के अंदर बनने नहीं लगी हैं। मेरी तरफ से रिकमेंडेशन है, आप इसको ले लीजिए। 4K footage के लिए एक अलग वीडियो होगा और इसके जो फीचर्स हैं, सेटिंग्स हैं, उसके लिए मैं एक अलग वीडियो बनाने वाला हूं, ताकि आपको प्रोफेशनल सेटअप को अगर शुरुआत कर रहे हैं तो आपको ये फ़ायदा दे। जुड़ जाइए Banao Dikhao के साथ में, क्योंकि हमारे पास में सिर्फ प्रैक्टिकल इंफॉर्मेशन है, स्पेक शीट्स नहीं है जिनको देखकर आप भ्रमित हो सकते हैं। यहाँ पर बिल्कुल जो सामने आपके सामने चैलेंज आएंगे सिर्फ उन्हीं के बारे में हम डिस्कस करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।